नमस्कार, मैं हूँ Manmohan Bhatt. उत्तराखंड में तीरथ सिंह रावत नए नए मुख्यमंत्री बने हैं, लेकिन उनका एक बयान अभी आया है जिसमें उन्होंने कहा है कि उत्तराखंड में विधानसभा चुनाव तय समय पर ही होंगे। बड़ा सवाल यह है कि आखिर मुख्यमंत्री को यह बयान क्यों देना पड़ा कि उत्तराखंड में चुनाव तय समय पर ही होंगे। 10 मार्च को तीरथ सिंह रावत ने मुख्यमंत्री पद की शपथ ली और संविधान के अनुसार 10 अक्टूबर तक उनको किसी ना किसी तरह से विधानसभा में पहुंचना है, उत्तराखंड विधानसभा में आना है। कौन सी सीट से वो उपचुनाव लड़ेंगे, ये एक बड़ा सवाल बीजेपी पार्टी के लिए भी है और तीरथ सिंह रावत के लिए ये खुद है। चूँकि तीरथ सिंह रावत अभी लोकसभा के सदस्य हैं, इसलिए ये बाध्यता है कि अगले 10 अक्टूबर से पहले पहले वो विधानसभा के सदस्य बन जाएँ। लेकिन ये सवाल उनको क्यों कहना पड़ा कि उत्तराखंड में चुनाव तय समय पर होंगे? वास्तव में चुनाव जो भी हैं वो तय समय पर ही होते हैं, जब तक कोई पॉलिटिकल क्राइसिस ना हो जाए। पॉलिटिकल क्राइसिस मतलब जब सरकार विधानसभा के भीतर अपना विश्वास खो देती है, अपना बहुमत खो देती है, उन्हीं परिस्थितियों में तय समय से पहले विधानसभा चुनाव हो सकते हैं। ऐसी स्थिति तो है नहीं, सरकार के पास प्रचंड बहुमत है, लेकिन फिर भी मुख्यमंत्री को यह कहना पड़ा कि उत्तराखंड में चुनाव तय समय पर होंगे। वास्तव में तीरथ सिंह रावत को मुख्यमंत्री बनाया गया त्रिवेंद्र सिंह रावत के स्थान पर, और anti-incumbency उत्तराखंड सरकार बीजेपी सरकार के खिलाफ हो गई थी, इसलिए तीरथ सिंह रावत को बैठाया गया त्रिवेंद्र रावत के स्थान पर। अब कुछ राजनीतिक पंडित, राजनीतिक विश्लेषक इस तरीके की बात कर रहे थे कि अगर तीरथ सिंह रावत लगातार एक साल तक शासन करते हैं उत्तराखंड में, तो कहीं ये anti-incumbency Tirath Singh Rawat के खिलाफ भी न हो जाए। ऐसी स्थिति में इस तरीके की चर्चाएँ आम होने लगी थी कि 10 अक्टूबर को 10 अक्टूबर की बाध्यता है तीरथ सिंह रावत की विधानसभा में पहुँचने की, तो उससे पहले ही विधानसभा चुनाव किए जा सकते हैं, क्योंकि सितंबर का महीना मानसून के खत्म होने का समय होता है और अक्टूबर के आसपास बहुत प्लीजेंट वेदर पूरे उत्तराखंड के पहाड़ी क्षेत्रों में होता है, तो वो चुनाव की जो संभावनाएँ हैं वो सीजन बिल्कुल फिट बैठता है। इसलिए ये बात तीरथ सिंह रावत ने काउंटर करने के लिए कही कि इस तरीके की कोई बात नहीं है, इस तरीके की कोई चर्चाएँ नहीं है। वास्तव में उत्तराखंड में अगर चुनाव की हम बात करें तो 2002 से लेकर और 2017 तक जो चार विधानसभाओं के चुनाव हुए वो जनवरी या फरवरी के बीच में ही हुए। अगर हम बिल्कुल स्पष्ट बात करें तो 14 फरवरी 2002 को पहला विधानसभा चुनाव हुआ था उत्तराखंड में। उस चुनाव में कांग्रेस पार्टी को जीत मिली थी और नारायण दत्त तिवारी को उत्तराखंड की कमान सौंपी गई थी। दूसरा विधानसभा चुनाव हुआ था 21 फरवरी 2007 को।
इस चुनाव में बीजेपी बहुमत से सिर्फ एक सीट पीछे रुक गई थी, लेकिन फिर भी major general retired BC Khanduri के नेतृत्व में उत्तराखंड में बीजेपी की सरकार बनी थी। 2012 में जो तीसरा विधानसभा का चुनाव हुआ था वो हुआ था 30 जनवरी को, और 30 जनवरी को जब चुनाव हुआ तो Vijay Bahuguna के नेतृत्व में उत्तराखंड में कांग्रेस की सरकार बनी। और जो चौथा विधानसभा का चुनाव 2017 में हुआ वो चुनाव हुए थे 15 फरवरी को। यानी जो भी चुनाव उत्तराखंड में हुए हैं वो फरवरी के दूसरे हफ्ते में हुए हैं और एक बार चुनाव हुआ है 30 जनवरी को और एक बार चुनाव हुआ है फरवरी के तीसरे हफ्ते में। तो ये बड़ा दिलचस्प है कि मुख्यमंत्री को आगे आकर खुद ये कहना पड़ा कि उत्तराखंड में विधानसभा चुनाव तय समय पर होंगे। अब एक बड़ा सवाल यह है कि उत्तराखंड में तीरथ सिंह रावत किस विधानसभा सीट से बाय Election लड़ेंगे अगर तय समय पर चुनाव होता है तो। उत्तराखंड में इस तरीके की चर्चाएँ भी आम है और इस तरीके की बयानबाजी भी कई जगह से आई है कि कोई ना कोई कांग्रेस का नेता मुख्यमंत्री के लिए अपनी कुर्सी छोड़ सकता है। कांग्रेस सिर्फ 11 सीटों पर विधानसभा चुनाव जीती थी 2007 में, लेकिन इस तरीके के जब बयान, इस तरीके की चर्चाएँ जब आम होती हैं तो राजनीतिक हलचल बढ़नी शुरू हो जाती है। कई बार इस तरीके की हलचलें सिर्फ प्रोपेगेंडा के लिए भी होती है, लेकिन कई बार इस तरीके की खबरें सही भी हुई हैं, क्योंकि जब BC Khanduri ने 2007 का बाय Election लड़ा था उस समय जो लेफ्टिनेंट जनरल टीपीएस रावत थे उन्होंने अपनी धूमाकोट सीट बीजेपी के लिए छोड़ी थी। वो कांग्रेस के दिग्गज नेताओं की श्रेणी में आते थे। ND तिवारी सरकार में वो एक्साइज मिनिस्टर और टूरिज्म मिनिस्टर थे, बड़ी अच्छी खासी उनकी हैसियत थी, लेकिन कांग्रेस के नेता ने बीजेपी के मुख्यमंत्री के लिए कुर्सी छोड़ दी थी। इसीलिए यह चर्चा आम हो रही है उत्तराखंड में, यह अफवाहों का बाजार गर्म है कि कांग्रेस का कोई विधायक मुख्यमंत्री के लिए कुर्सी छोड़ सकता है। 2016 में जब मार्च के महीने में कांग्रेस की सरकार पूरी तरीके से टॉपल हो गई थी, लगभग गिरने के कगार पर आ गई थी, तो उस समय भी कांग्रेस के दिग्गज मंत्री और विधायक भारतीय जनता पार्टी के पाले में आते हुए दिखाई दिए थे। तो ये बात कोई ऐसा नहीं है कि अगर कांग्रेस का कोई विधायक अपनी कुर्सी, अपनी सीट, अपनी विधायिका, अपनी सीट, विधानसभा की सीट अगर मुख्यमंत्री के लिए छोड़ देता है तो कोई बहुत बड़ा आश्चर्य हो जाएगा। हालाँकि वो कौन-कौन सी सीटें हैं जहाँ पर कांग्रेस जीती हैं वो बहुत स्पष्ट है, और उत्तराखंड के गढ़वाल क्षेत्र में बहुत कम ऐसी सीटें हैं, बिल्कुल उंगलियों पे गिनी जा सकती हैं, जहां-जहां कांग्रेस जीती है। तो कौन-कौन से वो विधायक हो सकते हैं जो मुख्यमंत्री के लिए कुर्सी छोड़ सकते हैं, और खास तौर से जो गढ़वाल का जो संसदीय क्षेत्र है जिसके सांसद हैं तीरथ सिंह रावत, उन सीटों पर अगर नजर डालते हैं, उनकी उनकी संसदीय सीट के 14 विधानसभा क्षेत्रों पर अगर नजर डालते हैं तो उंगलियों पर गिना जा सकता है कि कांग्रेस के पास कौन-कौन सी विधानसभा सीटें रही हैं जो 2017 में उनके पास आई हैं। तो अब ये एक कयासबाजी है। हालाँकि अगर उत्तराखंड में चुनाव तय समय पर होते हैं तो विधानसभा का उपचुनाव मुख्यमंत्री कौन सी सीट से लड़ेंगे, ये अपने आप में एक बड़ा सवाल है। तो ये देखना होगा आने वाले दिनों में किस तरीके से राजनीति करवट लेती है और कौन से वो विधायक होते हैं जो मुख्यमंत्री के लिए सीट छोड़ते हैं अगर ये सरकार अपना कार्यकाल पूरा करती है तो। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें जरूर लिखिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे शेयर कीजिए, हमारे चैनल को लाइक कीजिए और अपने फीडबैक हमको जरूर बताइए ताकि हम आपके इच्छा के अनुरूप, आपके टेस्ट के अनुरूप वीडियो को बना सकें। अगले वीडियो में एक बार आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।